दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने PNR नमबर से अपना ट्रेन टिकट प्रिंट कैसे कर सकते हैं तो पूरी जानकारी में आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ कि सिर्फ दोस्तो आप अपने मोबाइल से PNR नमबर से ट्रेन टिकट कैसे प्रिंट कर सक अगर आप चैनल पे पहली बार हैं चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बैल आइकन को ओल पे स्लेक्ट कर लें तो चलिए शुरू करते हैं तो PNR नमबर से ट्रेन टिकट प्रिंट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में कोई भी एक ब्राउजर ओपेंड कर लेना है तो चलिए मैं क्रोम ब्राउजर ओपेंड कर लेता हूं और गाइज अब आपके सामने क्रोम ब्राउजर ओपेंड हो जाएगा अब आपको यहां गूगल का interface खुल जाएगा, अब आपको यहां एक option मिलेगा train का तीन नम्बर पर आपको train का option मिलेगा, आपको इस पे click करना है और गायज अब आपके सामने कुछ इस परकार का interface आ जाएगा, अब आपको यहां first पे PNR की स्थिती का option मिलेगा तो आपको इस पे click करना है और guys अब आपको यहाँ कुछ इस प्रकार का interface आ जाएगा अब आपको यहाँ tap to enter your PNR number तो आपको इस पे click करना है और अब आपको अपना PNR number जो 10 अंका होता है आपको यहाँ type कर देना है तो मैं यहाँ type कर देता हूँ आपको कर लेना है तो guys finally मैंने अपना PNR number टाइप कर दिया है आपको कर लेना है अब आपको यहाँ search पे click करना है अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का interface आ जाएगा अब आप यहाँ देख सकते हैं 27 March 2022 22 की train है आप यहाँ देख सकते हैं कि आपकी जो ticket है आपके सामने आ चुकी है अब आपको यहाँ इसे print करने के लिए सबसे उपर share का option मिलेगा आपको इस पे click करना है और guys अब आपको यहाँ screenshot का option मिलेगा और एक और option मिलेगा long screenshot तो आपको long screenshot पे click करना है और guys अब आपके सामने कुछ इस परकार का interface आ जाएगा अब आपको यहाँ इस तरीके से select करने ना है नीचे आपको right के option पे click करना है अब आपका यह जो है screenshot आपके phone की gallery में save हो चुका है तो दोस्तों कुछ इस परकार से आप अपने pnr नंबर से train की ticket print कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आएए वीडियो को like करना चैनल पे नहीं है चैनल को subscribe कर लेना